नमस्कार, मैं Sumant Kashyap, astro vastu consultant, अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। आज की इस कुंडली में मैं आपको अंक ज्योतिष के साथ साथ वैदिक ज्योतिष और KP ज्योतिष तीनों के आधार पर जातक को जो समस्या आ रही है उसका कारण बताऊंगा। इस जातक का नाम मैंने नहीं लिखा है उनकी प्राइवेसी को ध्यान में रखते हुए, लेकिन उनका जो नाम है वो चार नंबर पे आ रहा है। इनका मूलांक यानी बर्थ डेट आठ पे है और भाग्यांक के लिए हम पूरे को ऐड करते हैं। तो ऐड जब आप करेंगे तो आठ तीन ग्यारह नौ बीस एक इक्कीस और चौदह पैंतीस, यानी ये भी आठ आएगा। नाम चार पे और ड्राइवर प्लस कंडक्टर आठ पे। 2020 का टोटल करेंगे तो कितना होगा? चार। कुछ समझ में आ रहा है आपको? चार आठ का कॉम्बिनेशन। जो भी मेरे पास इस बार कुंडलियाँ आई हैं 2020 की मैं बात कर रहा हूँ, सत्तर प्रतिशत वैसी कुंडलियाँ हैं जो लोग अपने नाम में, मोबाइल नंबर में या कुंडली के अंदर राहु से प्रभावित रहे हैं। जैसे इनका नाम चार पे हो गया और इनका मूलांक और भाग्यांक आठ पे हो गया। आठ नंबर काफ़ी ज़्यादा संघर्ष देता है और नाम चार पे जनरली नाम चार और आठ पे नहीं होना चाहिए और ये साल भी राहु का ही है। ऐसे लोग काफ़ी परेशान होते हैं और हुए हैं इस 2020 के अंदर। दूसरा, इनका मोबाइल नंबर भी सूटेबल नहीं है, जो कॉम्बिनेशन नहीं होना चाहिए वो इसमें है। अब आइए कुंडली को देखते हैं। लग्न कुंडली, लग्न में ही शुक्र बैठा हुआ जातक फैशनेबल, अट्रैक्टिव, स्मार्ट होगा। धन की बात करें तो केतु बैठा हुआ है। केतु जनरली विच्छेदात्मक ग्रह है, जिस भाव में बैठा होता है उस भाव से संबंधित फलों में कमी करता है, यानी धन को संचय होने नहीं देगा। तीसरे भाव में शत्रु राशि में गुरु बैठे हुए हैं और गुरु लग्न के स्वामी हैं और साथ ही व्यापार दसवें भाव के भी स्वामी हैं, तो संघर्ष तो बढ़ाएंगे ही। लेकिन चूंकि गुरु शुभ रूप से नैसर्गिक शुभ ग्रह हैं, अच्छे ग्रह हैं, तो उतना समस्या नहीं आएगा। चौथा भाव सुख स्थान का है, इसका स्वामी बारहवें में चला गया और सातवां बिजनेस व्यापार का भी है, पत्नी का भी है, तो इसका भी स्वामी बारहवें में चला गया। बारहवां लॉस का है, व्यय का है। आप समझ पा रहे होंगे, मेरे और भी वीडियोस में मैं ऐसे ही बताता हूँ।
पांचवे का शनि व्यापार के लिए और अच्छा नहीं होता है। रीजन क्या होता है? जातक अपने पैसे नहीं मांग पाता है और यहाँ से इसकी तीसरी दृष्टि यहाँ पे होती है। उसके बाद जब आप देखेंगे फिर छठा भाव आपके फंसे हुए पैसे का है, यानी आपने अपना पैसा किसी को दिया, वो रिटर्न आएगा नहीं आएगा, वो कहाँ से डिसाइड होता है? छठे भाव से। छठे का स्वामी बारहवें में चला गया। अब सोचिए क्या होगा, होना क्या है, वही जो आप भी सोच रहे हैं, पैसे देंगे दस आएगा पाँच। उसके बाद एक प्लस पॉइंट नोट कर लीजिए, राहु की ये स्थिति, यदि आपने वास्तु में तोड़फोड़ करवा दिया, उसके बाद फिर शायद भगवान, मतलब भगवान ही बचा पाएंगे, बाकी बीच का कोई नहीं। ये चीज़ें समझ लीजिए। बहुत आसान लगता है लोगों को कि अरे जाइए ये इधर कर दें उधर कर दें, ये ऐसे हो गया वैसे हो गया। मैं अक्सर आप लोगों को बताता हूँ, दस लाख से ऊपर रुपए मेरे खर्च हो चुके हैं ज्योतिष सीखने में। तीस से ऊपर आदरणीय गुरुजनों से मैंने सीखा है और लगभग दस साल हो चुके इस फील्ड में आए हुए, मतलब आठ साल से 2012 से ऐसे प्रोफेशनल रूप में जुड़ा हूँ। अब ये मैं इसलिए आपको बताया क्योंकि मैंने देखा जिस क्लाइंट को रिज़ल्ट नहीं मिला, मैंने फीडबैक लिया क्यों नहीं मिला, क्या रीज़न है, कैसे क्या समस्याएं हैं। सब कुछ आपकी कुंडली से जुड़ी हुई होती हैं और लोग इस बात को नहीं समझते हैं। सबका आप पे इफ़ेक्ट आता है, आप जो कलर यूज करते हैं, जो कपड़े हैं, सब कुछ। समस्याएं कब आती है? जब आप पूरी तरह से परेशानी में घिर जाते हैं, तब आप सोचते हैं कि एकाएक से सॉल्व हो जाए, सॉल्व नहीं होना। और वास्तु में आपने तोड़ फोड़ करा दिया तो फिर और स्थिति ख़त्म ही हो जानी, कुछ नहीं बचना। उसके बाद ये जो स्थिति है चंद्र और प्लूटो की, पैसा बचने ही नहीं देगा, गलत निर्णय करवाएगा आपसे। जो आप डिसीजन लोगे गलत के तरफ ही आप मूव हो जाओ, या ऐसा समझो कि डिसीजन लोगे गलत हो जाएगा। दसवें का स्वामी कार्य क्षेत्र है ही, संघर्ष वाले भाव में बैठा हुआ है। और सूर्य और बुध की जो बुधादित्य योग बनता है बारहवें में, वह जातक से एक बहुत बड़ी भूल जिंदगी में कराता ही कराता है। ये निश्चित है। आप दस कुंडलियाँ लेके मिला के देख लेना, नौ पे लागू होगा, दस में भी होगा। लेकिन कई बार क्या है कि लोग इस बात को समझ नहीं पाते हैं। जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल बता दे रहा हूँ। मैंने एक व्यक्ति की कुंडली देखी और मैंने उनसे कहा कि क्या कभी आपको बदनामी, डिफेम, बदनाम होना, इसकी समा ये स्थिति का सामना आपने किया है? उसने बोला नहीं। मैं बोला ठीक है, हो सकता है।
एक डेढ़ महीने बाद फिर उससे बात हुई तो वो अपना घटनाक्रम लगा बताने, बोला मैं पिछले साल तेईस दिन के लिए जेल गया था, ट्वेंटी थ्री डेज़ के लिए। एक झगड़ा हो गया था पैसे के लेन देन को लेके। तो अब देखिए, वही चीज़ें मैंने इस सेंस में बताया था, बदनामी हुई है, लेकिन उस बंदे के लिए जेल जाना ये मतलब उस कैटेगरी में नहीं आता है। तो कई बार सोच सोच का फ़र्क भी होता है। जैसे किसी को आप सिंपली साला बोल देंगे उसके लिए काफ़ी अपमानजनक हो जाएगी, और किसी के लिए और कितना भी बड़ा से बड़ा आप गाली दे दो, मार दो, पीट दो, बाज़ार में जो भी इज्जत चला जाए, लेकिन उसके लिए वो कॉमन बात होगी। तो इस जगह पे आपको थोड़ा मैच करने में कठिनाई होगी। यानी ओवरऑल इस कुंडली के आधार पे जो मैंने आपको बताया, बिजनेस में प्रॉब्लम, पैसा रिकवरी में प्रॉब्लम, कैश मनी की समस्या और वास्तु में तोड़फोड़ सबसे ज़्यादा नुकसानदायक। अब मन में प्रश्न आएगा कि क्या ये जातक ने बिजनेस नहीं किया होगा, लाभ नहीं मिलेगा? मिलेगा दशाओं के अंदर। कई बार दशाएं इतनी स्ट्रांग होती हैं ग्रहों की तो उसमें आपको लाभ मिल सकता है। जैसे राहु की दशा 2000 तक थी, गुरु का 2016 तक, शनि का 2035 तक। अभी शनि की महादशा में बुध की अंतर्दशा चल रही है। प्रेजेंट में हम इसे ही देख लेते हैं। शनि चार पाँच सात ग्यारह बारह, शनि बिजनेस के लिए ठीक है, खर्चे भी होंगे आपके, थोड़ा बहुत नुकसान भी होगा, लेकिन लाभ भी है। लेकिन फंसे हुए पैसे वापस आना शनि नहीं बता रहा है। लेकिन अंतर्दशा बुध की देखें तो बुध हानि ही बता रहा है। यदि महादशा को आप प्राइम मिनिस्टर माने तो अंतर्दशा चीफ मिनिस्टर होता है, यानी केंद्र सरकार पैसे भेज रहा है आपके पास, लेकिन राज्य सरकार आपको दे नहीं रहा है। तो इस स्थिति में सामना करना पड़ेगा। दूसरा यहाँ पे आइए, किसी भी घटना को देखने के लिए लग्न भाव का जो सबलॉर्ड होता है उसको देखना जरूरी होता है। शुक्र बना हुआ है, शुक्र क्या कह रहा है? एक तीन चार सात आठ बारह, बिजनेस में लॉस ही दे रहा है, लॉस होना ही है, शुक्र ने बता दिया। सातवां बिजनेस का देखते हैं, शुक्र ये भी बता दिया आपको लॉस होना है। अब बताइए अब आप क्या करेंगे? शुक्र का सातवें का जो सबलॉर्ड है इसका अपना लिंक यहाँ देखेंगे चौथे से भी बन रहा है और ये भी आपको लॉस ही देगा, यानी व्यापार को लेके आपको लॉस ही आ रहा है। छठा भाव जो बुध है, छठे का सब लॉर्ड बुध, वो पैसे रिकवरी को बता ही नहीं रहा है, पैसा आपके पास आना नहीं है। धन भाव के हिसाब से देखें तो चंद्र यहाँ पॉजिटिव है अपने स्तर पे, मंगल भी पॉजिटिव है, राहु भी आपके लिए सही है, कुछ मामलों में शनि भी सही है, यानी इन ग्रहों की दशा अंतर्दशा ने आपको संभाला। गुरु भी देखें, गुरु भी सही रहा होगा और गुरु में पैसे खर्च तो हुए होंगे लेकिन पैसे आए होंगे इनकी तुलना में कम। लेकिन शुक्र आपका पूरी तरह से निगेटिव, जो आपको कुछ नहीं देगा। बुध भी खर्च ही कराएगा और कुछ मामलों में सूर्य भी सही है। अब जब सातवें का सबलॉर्ड ही आपका डिस्टर्ब है तो फिर आप क्या करेंगे? दूसरा एक बात मैं आपको बताऊं, जो मैंने इस कुंडली का एडवांस एस्ट्रो वास्तु रेमेडीज़ के थ्रू प्रेडिक्शन किया था, तो इनकी वेस्ट साउथ वेस्ट में डब्ल्यू एस डब्ल्यू जो डायरेक्शन है वहाँ मंगल और गुरु से संबंधित वस्तुएं प्रॉब्लम क्रिएट कर रही हैं। वेस्ट साउथ वेस्ट में मंगल और गुरु की वस्तु प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है, मार्स प्लस जुपिटर की वस्तुएं, ये प्रॉब्लम इनके वेस्ट साउथ वेस्ट में मंगल प्लस गुरु दोनों की वस्तु को हटाना होगा। यानी ओवरऑल इनको रिजल्ट लेने के लिए किस पर काम करना पड़ेगा? नेम Numerology पे, मोबाइल Numerology पे, वास्तु पे, क्योंकि वास्तु भी इनका गड़बड़ है। एस्ट्रो वास्तु की रेमेडीज़ जो एडवांस रेमेडीज़ होती हैं उस पे, नंबर कोड्स पे, क्योंकि सातवां भाव इनका जो सातवें का सब लॉर्ड है वो बिजनेस को बता ही नहीं रहा है और आपने बिजनेस किया हुआ है, अब कर दिया तो उसको तो चलाना है, तो उसको चलाने के लिए क्योंकि आपके पैसे फंसे हुए हैं, आपको रेमेडीज़ चाहिए, तो जितनी पावरफुल रेमेडीज़ हैं वो सब आपको करनी पड़ेंगी तब जाके। क्योंकि अब बहुत से लोगों के मन में ये भी प्रश्न आ सकता है कि जब वो सातवां बिजनेस भाव अच्छा नहीं है तो फिर रेमेडीज़ कैसे करेंगे, क्योंकि दशा अनुकूल है और यहाँ सातवां भाव बिजनेस इसमें आ रहा है, जो सातवें का सबलॉर्ड है शुक्र, वो बिजनेस को बता रहा है। आठ और बारह लॉस होता है, लेकिन आप अक्सर देखते होंगे मेरे ग्रुप में मैं डालता हूँ, रेमेडी का एक प्रकार होता है एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ हाउसेज, मैं वो करवाता हूँ और उससे रिजल्ट मिलते हैं। और ये एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन करना होगा और रिजल्ट आएगा। ये प्रोसेस इतना आसान और तुरंत होने वाला नहीं है, आपको समय देना होगा, इसमें टाइम लगेगा।
ये चीज़ें इतनी क्लियरली मैंने सभी ज्योतिष की विद्याओं से इसलिए रिलेट करके इस कुंडली को आपको दिखाया कि आप समझें, सबका असर पड़ता है, सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। और जब तक आप प्रत्येक लेवल का काम नहीं करेंगे तब तक आपको रिजल्ट कम्प्लीटली नहीं मिल सकता है। सीधी सी बात है, क्योंकि अक्सर लोगों का ये प्रश्न मेरे पास आता है कि क्या मैं अपना नाम सेट कर लूँ, चेंज कर लूँ तो सक्सेस मिल जाएगा, मोबाइल नंबर चेंज कर लूँ तो मिल जाएगा, कुंडली का उपाय कर लूँ तो मिल जाएगा। सीधा सा एक ऐसे एग्जाम्पल है, आपके शरीर में आपको खांसी हुई है, खांसी का ट्रीटमेंट करेंगे तो सिर्फ खांसी ठीक होगी, बुखार है तो बुखार का ट्रीटमेंट करेंगे तो सिर्फ बुखार ठीक होगा। सीधी सी बात है। और कुछ ऐसी समस्याएं होती हैं जो सिर्फ एक कारण से पूरी समस्या क्रिएट हो जाती है, तो फिर उसके लिए आपको काम करना पड़ेगा। यदि शरीर का इम्यूनिटी सिस्टम वीक हो, सीधा एक समझ लीजिए, तो इम्यूनिटी वीक होने से काफ़ी बीमारियां हो जाएंगी। तो फिर वहाँ उन सब बीमारियों का जड़ क्या है, ट्रीटमेंट क्या है, आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करना। और कई बार क्या होता है, तीन चार अलग-अलग बीमारियां होती हैं, अलग-अलग ट्रीटमेंट करना होता है। अल्टीमेटली सबका उद्देश्य क्या होता है, आप स्वस्थ हो जाएं। वैसे ही यहाँ अल्टीमेटली सबका उद्देश्य क्या है, आपको रिजल्ट मिले। सीधी सी बात है। उम्मीद है आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ समझ में आया होगा। बने रहिए, मिलते हैं फिर कुछ और वीडियोस के साथ।